जय हिंद viewers, Air Force common admission test एक वो एंट्री जो ग्रेजुएट लेवल एंट्री है उन स्टूडेंट्स के लिए, उन लड़के लड़कियों के लिए जो भारतीय वायुसेना में जाना चाहते हैं। Air Force common admission test 1 2021 का फॉर्म आ गया है। इसका फॉर्म कल 1 दिसंबर से भारतीय वायुसेना की वेबसाइट www.afcat.cdac.in पे अवेलेबल हो जाएगा। ये फॉर्म आप ऑनलाइन भर सकते हैं 1 दिसंबर से 30 दिसंबर तक, जिसकी एग्जामिनेशन फीस ढाई सौ रुपए है। व्यूअर्स, AFCAT 1 2021 के थ्रू आप भारतीय वायुसेना की फ्लाइंग ब्रांच एवं GDOC ground duty officer incharge जो ग्राउंड ड्यूटी स्टाफ है उस ब्रांच में जा सकते हैं। जीडीओसी भी दो प्रकार की है, एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल। तो कहने का तात्पर्य यह है कि AFCAT 1 2021 के थ्रू आप फ्लाइंग ब्रांच, आप जीडीओसी टेक्निकल, आप जीडीओसी नॉन टेक्निकल तीनों में जा सकते हैं। AFCAT entry is both permanent commission and short service commission. Permanent commission मतलब वो एंट्री जिसमें आप टिल द एज ऑफ 60 आप सर्व कर सकते हैं, जब तक आपकी उम्र, आपकी हेल्थ अलाउ करे भारतीय वायुसेना के स्टैंडर्ड्स के अनुसार। शॉर्ट सर्विस कमीशन 14 साल की नौकरी होती है एंड फ्लाइंग ब्रांच के केस में इट इज 14 साल from the date of commissioning, और ग्राउंड ड्यूटी के केस में 10 साल है और 4 साल एक्सटेंडेबल है। ग्राउंड ड्यूटी चाहे टेक्निकल हो चाहे नॉन टेक्निकल हो, दोनों के केस में 10 साल की नौकरी है और 4 साल एक्सटेंडेबल है। एफ AFCAT का जो फॉर्म आया है वो 1 से 30 दिसंबर तक रहेगा वेबसाइट पे। इसका tentative date second Sunday of February है 2021, 2021 के सेकेंड संडे पेपर होगा और जो ज्वाइनिंग होगी वो जनवरी 2022 में होगी, मतलब एक साल लग जाता है पूरा प्रोसेस होने में। नंबर ऑफ सीट्स की अगर हम बात करें तो फ्लाइंग ब्रांच में 69 सीट्स हैं, अकाउंट्स में परमानेंट कमीशन की 6 और शॉर्ट सर्विस कमीशन की 10 हैं, एडमिन में परमानेंट कमीशन की 12 और शॉर्ट सर्विस कमीशन की 19 हैं, Logistics में परमानेंट कमीशन की 9 और शॉर्ट सर्विस कमीशन की 14 है।
अगर आप इंजीनियरिंग से हैं और आप टेक्निकल विंग में जाना चाहते हैं तो मैकेनिकल के लिए, एविएशन इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल के लिए परमानेंट कमीशन 12 और शॉर्ट सर्विस कमीशन 17 है। और एविएशन इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स में करना चाहते हैं तो आपके लिए परमानेंट कमीशन की 27 सीटें और शॉर्ट सर्विस कमीशन की 40 सीटें, यानी कि नंबर ऑफ सीट्स काफी अच्छी हैं। जो भी ग्रेजुएट्स एयरफोर्स में जाना चाहता है बिना टाइम वेस्ट किए, कल 1 दिसंबर है, 1 दिसंबर से 30 दिसंबर तक के बीच में एयरफोर्स की वेबसाइट पे जाके फॉर्म भर सकता है। हर बार की तरह AFCAT का सिलेबस लेके मैं अपने नए सीरीज में आऊंगा। बने रहिएगा Trishul Defence Academy के साथ। थैंक यू, जय हिंद।